Every single day, I'm gonna make.
Hello दोस्तों, मेरा नाम है Vishesh Goel और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Wiki World. तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अभी हमारे 10 चैप्टर सक्सेसफुली पूरे हो चुके हैं। अगर आपने वो Videos नहीं देखी थी तो फटाक से जाके देख लेना। यहाँ पे हमने स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग वगैरह बहुत सारी चीज़ें ऐसे डिस्कस करी हैं, नहीं देखी थी फटाक से देख लेना। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं decision Making chapter के बारे में। इसके शुरू के दो टॉपिक्स करने वाले हैं। सबसे पहले टॉपिक का नाम है concept and nature of decision making. अब देखो, जो decision Making है ना, इसमें आपको चूज़ करना होता है जहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, उसमें से किसी एक को आपको चुनना होता है। तो मतलब ऐसे वही चीज़ है कि ये जो है ना प्लानिंग का एक कह सकते हो आप, एक तरीके से ये प्लानिंग का पार्ट रहता है। ये हर मैनेजर की जॉब का पार्ट होता है। उन्हें कॉन्स्टेंटली कुछ ना कुछ चूज़ करना होता है कि क्या करना है, किसको करना है, कैसे करना है। तो यही इसके बारे में पूरा डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में। सबसे पहला टॉपिक है हमारा concept and nature of decision making. लेकिन उसके लिए पहले जानते हैं कि decision Making होती क्या है। मैकफार्लैंड की भाषा में अगर मैं कहूँ तो a decision is an act of choice wherein an, an executive forms a conclusion about what must be done in a given situation. A decision represents a course of behavior chosen from a number of possible alternatives. तो decision Making ऐसा एक्ट है जहाँ पे एक एग्जीक्यूटिव जो है चूज़ करता है एक सिचुएशन में उसको क्या करना होगा। जो डिसीजन है ऐसा कोर्स ऑफ बिहेवियर है जहाँ पे आपको अलग-अलग ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेटिव्स में से चूज़ करना होता है। ठीक है, तो जो डिसीजन है ना उसमें वही है चीज़ है, चॉइस आपको करनी है जितने भी आपके ऑल्टरनेटिव्स होते हैं। आपको पूरा रिसर्च करनी है, ऑल्टरनेटिव्स को अच्छे से देखना है प्रॉब्लम के हिसाब से और बेस्ट को सेलेक्ट करना है, और इसी को कहते हैं decision making. Decision making is a process of selection from a set of alternative courses of action which is thought to fulfill the objectives of decision problem more satisfactorily than others. तो सबसे बेहतर ऑल्टरनेटिव नहीं तो एक ऐसा कोर्स ऑफ एक्शन है जो आपको डिज़ायर्ड रिजल्ट्स अचीव करने की तरफ लेकर जाएगा। जो डिसीजन है ये ऐसा होता है जो आपको ना एक्चुअल परफॉर्मेंस से पहले लेना होता है, है ना? जब आप परफॉर्मेंस लुक करोगे उससे पहले ही आपको डिसीजन लेना पड़ता है, जाहिर सी बात है, है ना। तो अगर इसको मैनेजरियल decision Making के हिसाब से कहें तो ये एक ऐसा एक्ट है जहाँ पे मैनेजर को एक कोर्स ऑफ एक्शन चूज़ करना होता है जितने ऑल्टरनेटिव अवेलेबल होते हैं एक सिचुएशन के हिसाब से। जो मैनेजरियल decision Making है वो पूरा एक प्रोसेस होता है जिसमें आपको गोल्स इस्टेब्लिश करने हैं, टास्क डिफाइन करने हैं, ऑल्टरनेटिव्स ढूँढने हैं, प्लान्स डेवलप करने हैं, ताकि जो डिसीजन प्रॉब्लम है उसके लिए सबसे बढ़िया आंसर मिल सके। अब इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं decision Making के, वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला है कि ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे आपको, अ, you know course of action choose करना होता है ऑल्टरनेटिव्स में से। दूसरा, ये ह्यूमन प्रोसेस है जो ज़्यादातर इसमें आपका होता है इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ को अप्लाई करना। थर्ड, ये एक जो है एंड प्रोसेस है जिससे हमें you know इससे पहले डेलिबरेशन होता है, रीजनिंग, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड होती हैं। फोर्थ, ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड होता है। जो मैनेजर डिसीजन लेता है वो कभी जो है ना अपनी की सर्कमस्टांसेस हैं उसके हिसाब से लेता है, और सर्कमस्टेंसेज आपकी चेंज होंगी तो कुछ और डिसीजन लिया जाएगा। फिफ्थ है कि इसमें एक टाइम डायमेंशन होता है, टाइम लैग होता है। सिक्स्थ, ये इसका हमेशा कुछ पर्पस होता है, मतलब ऐसे फालतू में नहीं बनाया जाता है डिसीजन, कुछ पर्पस के साथ होते हैं। और लास्ट इसमें पॉइंट है, इसमें सारे एक्शंस होते हैं कि प्रॉब्लम डिफाइन करना, ठीक है, उसको आपके अलग अलग ऑल्टरनेटिव्स को एनालाइज करना और बेस्ट को चूज़ करना, ठीक है, ताकि सारे नो एनालाइज वगैरह ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं Decision Making में। अब बात करते हैं types of decisions की। अब इसमें ना यहाँ पे टोटल हम इसको पांच तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं। सबसे पहले है रूटीन एंड स्ट्रेटेजिक डिसीजन। तो इसमें दो हैं बेसिकली, रूटीन डिसीजन और स्ट्रेटेजिक डिसीजन। अब जो रूटीन डिसीजन होते हैं जिनको टैक्टिकल भी कहा जाता है, ये एक सर्टेन इस्टेब्लिश्ड जो आपके रूल्स हैं, प्रोसीजर्स हैं, पॉलिसीज़ हैं, ऑलरेडी इस्टेब्लिश हुए हुए हैं, उनको फॉलो करते हैं। उनमें ना ही आपको नया डेटा कलेक्ट करना होता है, ना ही लोगों से ज़्यादा डिस्कशन करनी होती है, तो वो ना आसानी से आप ले सकते हो। ये जनरली मिडिल और लोअर लेवल के मैनेजर्स लेते हैं। हालांकि यहाँ पे जो आपके स्ट्रेटेजिक डिसीजंस हैं, जिनको बेसिक डिसीजंस भी कहा जाता है, ये थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और जनरली मिडिल जो मैनेजमेंट होती है, मैनेजमेंट है और जो मिडिल मैनेजमेंट है वो इनको लेते हैं, ठीक है ना। तो जो जितने हायर लेवल होगा मैनेजर का, उतने ज़्यादा स्ट्रेटेजिक डिसीजंस उसको लेने होंगे। स्ट्रेटेजिक डिसीजन जो है वो ना पूरी पॉलिसी से रिलेटेड होते हैं, जो भी मैटर्स हैं आपके, आपको पूरी फैक्ट इसमें देखने होते हैं, एनालिसिस करने होते हैं अलग अलग ऑल्टरनेटिव्स के, ठीक है ना। दूसरा होता है इसमें पॉलिसी एंड ऑपरेटिंग डिसीजंस। अब जो पॉलिसी डिसीजन है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, वो टॉप मैनेजमेंट लेती है। ये जो है पूरी एंटरप्राइज को अफेक्ट करते हैं। और दूसरी तरफ जो ऑपरेटिंग डिसीजंस हैं वो लोअर मैनेजर लेते हैं कि ताकि जो पॉलिसी डिसीजंस हैं उनको एक्शन में लिया जा सके, उनको बेसिकली इम्प्लीमेंट किया जा सके। जैसे कि जो पॉलिसी डिसीजन लिया जाएगा कि सबको बोनस देना है, ये टॉप मैनेजमेंट लेगी, लेकिन कितना बोनस देना है इसकी सारी कैलकुलेशन ऑपरेटिंग डिसीजन होगी जो लोअर लेवल्स के मैनेजर करेंगे, ताकि पॉलिसी डिसीजन को एग्जीक्यूट किया जा सके। थर्ड है इसमें ऑर्गेनाइजेशनल एंड पर्सनल डिसीजन। जो ऑर्गेनाइजेशनल डिसीजंस होते हैं ये वो होते हैं जो मैनेजर अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में लेता है। ऐसे डिसीजंस को डेलीगेट किया जा सकता है, मतलब वो एक एम्प्लॉय की तरह, जो एक मैनेजर की तरह डिसीजन लेता है। लेकिन जो पर्सनल डिसीजंस होते हैं वो मैनेजर अपने एज एन इंडिविजुअल लेता है, ना कि ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर की तरह, ना कि एम्प्लॉय की तरह। उसे अपने पर्सनल लेवल पे डिसीजन लेने होते हैं और ये डेलीगेट नहीं किए जा सकते हैं। फोर्थ है इसमें प्रोग्राम्ड एंड नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजंस। अब नाम से आपको समझ आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा कि भाई जो प्रोग्राम डिसीजंस होते हैं वो रूटीन के होते हैं, रिपीटेटिव होते हैं, जिनसे you know आपको स्पेसिफिक प्रोसीजर के हिसाब से आपसे उनको आपको उनसे निपटना होता है। तो प्रोग्राम्ड है पूरा, इस तरीके से करना है। तो जो नॉन प्रोग्राम्ड है वो अनस्ट्रक्चर्ड प्रॉब्लम्स की वजह से आते हैं। तो अचानक से कोई प्रॉब्लम आ गई जो you know structure हमने उसका नहीं सोचा हुआ था, तो कोई स्टैंडर्ड प्रोसीजर नहीं होता है ऐसी प्रॉब्लम्स को हैंडल करने का। एग्जाम्पल के तौर पर लूँ, अगर एक कोई एम्प्लॉय लंबे समय के लिए छुट्टी ले लेता है बिना बताए, तो ये आपका एक प्रोग्राम्ड इसमें रहेगा डिसीजन कि जो सुपरवाइज़र है उसको चीफ एग्जीक्यूटिव से बात करने की ज़रूरत नहीं है, वैसे एम्प्लॉय के साथ खुद ही डील कर सकता है। कुछ भी हो सकता है, चार्जशीट फाइल करना, सस्पेंड करना वगैरह वगैरह। लेकिन बहुत सारे एम्प्लॉयज़ या सारे एम्प्लॉयज़ एक साथ छुट्टी लेने लग जाएँ बिना बताए, तो ये प्रॉब्लम जो है ये रूटीन मैनर में आप इसे डील नहीं कर सकते, नॉन प्रोग्राम्ड डिसीजन कहलाता है। तो इसमें ना उनको पूरा चीफ एग्जीक्यूटिव से बात करनी पड़ेगी उनको। इसमें क्या होता है नॉन प्रोग्राम डिसीजन में कि आपको प्रॉब्लम को अच्छे से स्टडी करना पड़ेगा, उनको आपको एनालिस एनालाइज करना पड़ेगा हर चीज़ को कि क्या है, क्यों है, ठीक है। तो इसमें पूरा एनालिसिस होता है डिसीजन लेने से पहले। समझ आ गया प्रोग्राम एंड नॉन प्रोग्राम। फिफ्थ और लास्ट इसमें इंडिविजुअल एंड ग्रुप डिसीजन। नाम से बहुत ही आसानी से समझ आ रहा है कि अगर कोई इंडिविजुअल डिसीजन लेता है तो वो इंडिविजुअल डिसीजन कहलाएगा। ये जो है ये छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन में लिए जाते हैं, यहाँ पे ऑटोक्रेटिक स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट चलता है, ठीक है ना, मतलब बंदा खुद ही डिसीजन लेता है सारे। और अगर एक ग्रुप ऑफ मेंबर्स लेते हैं तो वो ग्रुप डिसीजन कहलाता है, जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो गई या कमेटी हो गई, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक सा था, आसान सा। यहाँ पे हमारा पहला टॉपिक खत्म होता है, दूसरे टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे, वो है importance of decision making. अब कोई बिजनेस जो है बिना decision Making के सर्वाइव नहीं कर सकता है। Decision Making जो है हर मैनेजमेंट के फंक्शन का हिस्सा होती है। पीटर एफ डकर के हिसाब से whatever a manager does he does through decision making. जो Decision Making है वो मैनेजमेंट में अंदर you know अच्छे से घुसी होती है। जो Decision Making है वो मैनेजरियल फंक्शंस में पूरा फैली हुई है और पूरा मैनेजमेंट के प्रोसेस को कवर करती है, ठीक है ना। सारे एंटरप्राइज का जो एरियाज है, जितना एरिया है सबको अच्छे से कवर कर लेती है। जो मैनेजमेंट है, Decision Making है, ये एक साथ चलते हैं। मैनेजर जाने अनजाने में कोई ना कोई डिसीजन लेता रहता है हर वक्त। जो हर्बर्ट ए साइमन है उन्होंने डिसीजन को कहा है कि ये मैनेजमेंट के साथ सिनोनिमस है। जोसेफ ए लिटरेट ने कहा है, लिटरर है, उन्होंने कहा है कि decision making is the core of managerial activity. जो Decision Making है उसमें आपको पूरा ना सोचना पड़ता है, डिसाइड करना पड़ता है करने से पहले, और ये हर मैनेजरियल फंक्शन में इनहेरेंट है। हर मैनेजर को बहुत सारे डिसीजन लेने होते हैं जब वो planning, organising, staffing, directing, controlling करता है। तो इसी वजह से जो Decision Making है उसको एसेंस ऑफ मैनेजिंग भी कहा जाता है। जो Decision Making और प्लानिंग है वो इंटरलिंक्ड होते हैं, और सिर्फ इंटरलिंक्ड नहीं, डीपली इंटरलिंक्ड। जो आपको objectives, policy, programme, strategies determine करने हैं, सब में Decision Making की ज़रूरत होती है। तो जो मैनेजर है वो डिसीजन लेता है ऑर्गेनाइजेशनल डिज़ाइन के लिए, स्टाफिंग के लिए, डायरेक्टिंग के लिए, एम्प्लॉयज़ को लीड करने के लिए, और जो आपकी परफॉर्मेंस है उसको रेगुलेट करने के लिए जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं उनके हिसाब से। तो जितने जो मैनेजरियल फंक्शंस हैं उनमें सब में मैनेजरियल डिसीजंस होते हैं, और पहले डिसीजन होते हैं फिर ये बाकी फंक्शन पूरे हो पाते हैं।
अब जो एक सक्सेसफुल मैनेजर है उसकी सबसे बढ़िया क्वालिटी, जो आउटस्टैंडिंग क्वालिटी है, वो है टू मेक साउंड डिसीजंस। कितने अच्छे से वो डिसीजंस ले पाता है। कई बार उसको जो है मैनेजर को जल्दी में डिसीजन लेने होते हैं, तो you know यही होता है भाई कई बार कि उसके पास इतना टाइम नहीं है कि वो ढंग से फैक्ट्स को एनालाइज कर सके, ढूंढ सके, ऑल्टरनेटिव्स एनालाइज कर सके और बढ़िया ऑल्टरनेटिव चूज़ कर सके। तो उसको कभी कभार जल्दबाजी में डिसीजन लेने पड़ जाते हैं। Decision Making एक ह्यूमन प्रोसेस है। जब मैनेजर डिसाइड करता है तो एक ऐसा ऑप्शन, एक ऐसा कोर्स चूज़ करता है जो उसको बढ़िया लगता है, ठीक है। अब जब एक टाइम होता है कि जब आपने ऑर्गेनाइजेशन जब शुरू करी थी, बहुत छोटा सा बिजनेस था, और एक आज का दिन है जब बिजनेस बहुत बड़ा है, पूरे इस टाइम में Decision Making बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। तो बस इतना डिफरेंस है कि आज के बिजनेस एनवायरनमेंट में जो Decision Making है वो ज़्यादा होती जा रही है और कॉम्प्लेक्स होती जा रही है। अब मैनेजर्स को कंटिन्यूसली डिसीजंस लेने पड़ते हैं और उनको इम्प्लीमेंट करने के स्टेप्स भी इनिशिएट करने होते हैं। तो मैनेजमेंट क्या है? ये सोचना, डिसाइड करना और एक्शन लेना, इन सब का एक मिक्सचर है, एक ब्लेंड है, ठीक है ना। तो ये हो गया Decision Making के बारे में छोटी मोटी बातें। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Decision Making का क्या प्रोसेस होता है और साथ ही साथ रैशनैलिटी इन Decision Making. तो अच्छा, अगर आपको Like Subscribe जो वगैरह के बटन होते हैं वहाँ पे अगर आपको दिखता है thanks का बटन, तो मैं उनसे कहना चाहता हूँ अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो वहाँ से कर सकते हो, नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, थोड़ा टाइम में दिखने लगेगा। तो बस दोस्तों फिलहाल की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है इसे Like ज़रूर कर देना, दोस्तों के साथ Share कर दो, फायदा सबका होना चाहिए, और चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। मैं मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you.